क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं बच्चों। सही मात्रा लगाकर शब्द दोबारा लिखिए। बच्चों, यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं जिनमें हमें मात्रा का प्रयोग करके उनको दोबारा से लिखना है, ठीक है? जैसे देखिए, यहाँ पे दिया गया है कबूतर। बच्चों, कबूतर कोई शब्द नहीं होता है, ठीक है? तो इनमें हमें उचित मात्रा लगाकर शब्द बनाना है, फिर उनको उनके सामने लिखना है। जैसे कबूतर हो गया तो ब पर बड़ा ऊ की मात्रा लगा के बन जाएगा कबूतर, ठीक है? आगे हम लिखेंगे कबूतर। ऐसे ही नेक्स्ट देखिए, म ठ ई, मठई। मठई कोई शब्द नहीं होता तो म पर छोटी ई की मात्रा लगा के शब्द बन जाता है हमारा मिठाई, जो कि हमने सामने लिखा हुआ है, ठीक है? ऐसे ही लिखा हुआ है हतल। हतल भी कोई शब्द नहीं होता है तो हतल में थ के ऊपर एक ही मात्रा लगा के और ल पर बड़ी ई की मात्रा लगा के बन जाएगा हथेली, ठीक है? तो ये हमने उचित मात्रा लगाकर शब्द बना दिए हैं। आगे आपको ये बाकी के स्वयं करने हैं, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सिक्स, र के रूपों के शब्द सही जगह में लिखिए, ठीक है बच्चों? यहाँ पे र के रूप हैं दिए गए हैं नीचे, उन्हें उनके उचित स्थान पर लिखने हैं, ठीक है? र के जो रूप दिए गए हैं उनके नीचे उनके उचित शब्द जो हैं वो नीचे उनके लिखने हैं, ठीक है? जैसे र दिया गया है यहाँ पर र, तो र से जो शब्द बना हुआ है वो हमें यहाँ पे लिखना है, जैसे भारत, ठीक है? जैसे रुपया, तो वो यहाँ पे दोनों इस सीरीज में लिखे जाएँगे। ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश, ग्रह, तो इसी प्रकार से हमने ये ग्रह और प्रकाश यहाँ पे लिखा है और आगे के आपको ये स्वयं करने हैं, ठीक है बच्चों? जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सही वर्ण का प्रयोग करके प्रत्येक वर्ग पहेली में से दो दो शब्द बनाइए। बच्चों, वर्ण का प्रयोग करके हमें प्रत्येक वर्ग पहेली में दो दो शब्द बनाने हैं। देखिए, जैसे इस पहेली में देखिए, सीधा जो हमारा शब्द बन रहा है वह बन रहा है सुंदर। क्या बन रहा है? सुंदर। और ऊपर से नीचे तक कौन सा शब्द बन रहा है? बंदर, ठीक है ना? तो दो शब्द बन गए बच्चों एक वर्ग पहेली में से। इसी तरह से आगे देखते हैं, सीधे बन रहा है गुड़िया। क्या शब्द बन रहा है बच्चों? गुड़िया, ठीक है। ऐसे ही ऊपर से नीचे तक देखते हैं, इसमें कौन सा शब्द बनता है? दूसरा चिड़िया। क्या बनता है बच्चों? चिड़िया, ठीक है। इसी प्रकार से आपको ये जो वर्ग पहले दी गई है स्वयं करनी है। और हाँ, जो आपको इनमें वर्ण भरने हैं वो आपको यहाँ हेल्पिंग बुक्स में से देखकर भरने हैं, ठीक है? उचित वर्ण जो है वो आपको यहाँ से मिलेंगे और वही भरना है आपको, ठीक है? क्वेश्चन नंबर एट, शब्दों को सही क्रम में लिखकर वाक्य बनाइए। बच्चों, यहाँ पे सही क्रम में कुछ शब्द नहीं दिए हुए हैं, ठीक है? वो हमें आप मतलब उनका जो मतलब सही क्रम है वो हमें स्वयं बनाना है, ठीक है? तो हमें स्वयं वाक्य में प्रयोग करना है, वाक्य बनाना है उन शब्दों का, जैसे है सींचता को पौधो माली, जो कि गलत लिखा हुआ है, इसको हमें सही क्रम में लिखकर वाक्य बनाना है, ठीक है? जैसे माली पौधों को सींचता है, ठीक है? ऐसे ही क्वेश्चन देखते हैं। ख, लाए फल से बाजार पिताजी, ठीक है? तो हमें उचित कर्म में वाक्य बनाना है। कैसे बनाएँगे? पिताजी बाजार से फल लाए। ऐसे ही झूला है झूलती नीरा, तो हमें उचित कर्म में क्या बनाना है? वाक्य बनाना है। कैसे बनाएँगे? नीरा झूला झूलती है। तो बच्चों, ये आपका बुक वर्क था जो कि हमने एक्सप्लेन भी किया है और बुक वर्क किया भी है, ठीक है? आपको इसी तरह की, इसी तरह से जैसे मैंने आपको समझाया है, बताया एग्जाम्पल से, इसी तरीके से आपको अपना बुक वर्क भरना है, ठीक है? और ये आपका अभ्यास है वन से फोर तक, ठीक है? चैप्टर वन से फोर तक ये भी आपको अपनी बुक में करना है। पेंसिल की सहायता से बहुत ही साफ साफ सुंदर सुंदर राइटिंग में आपको ये वर्क करना है। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you.